सुहेयर ओयलिंग के लिए मैं यूज़ करियो ऑलीव ओयल, ऑलीव ओयल मारे बालों के लिए बहुत ही जाधा अच्छा होता है और आपके बालों में यह बहुत जाधा नरिश्मेंट देता है तो इसको मैं डबल बॉयलर प्रसेस में ऐसे इसको गरम कर लूँगी से पहले आप थोड़ा सा एलों हेर कॉंग कर लो आप कॉटन भी ले सकतो पर मुझे उगता मतलब फैंसी नहीं होने का है क्योंगी मैं बहुत ही नॉर्मल तरीके से जो करती हूँ वही आपके साथ शेयर कर यूँ तो आप फिंगर्टीप के बड़त से ऐसे लो और अपने स्क पर लगाओ यह जब आप लगाओगे ना इतना आपको अराम मिलेगा क्योंकि यह जो है अग्दम नियू कॉम रहता है तो बहुत अराम मिलता है तो सच में एक बार आप करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और अच्छे से अपने बालों को मसाज दो तो अभी आप एक बन बना दीजी अच्छे से अच्छे से एक बन बना के छोटीजियो और मैं दो गंटा भी वेट करूंगी तो दो गंटे बारक फिर मैं अपसे मिलती हूँ जो है आप अपने हैर में जो है आप स्टीम दे सकते हैं बताब एक टावल को थोड़ासा डिप करके फिर आप इन्हों ऐसे रख सकते हूँ तो मैंने को किया इसलिए में हैर जो है तोड़ासे घीले लग रहा है ना तो बहुत ही स्मूथ हो जाते हैं बहुत अच्छे हो जाते हैं और इसके बाद मैं लगाऊंगी एक हेर बैक तो यह टोटली ऑप्शनल है यह मॉम्स थेरपी बोलके कोई ब्रैंड है जिसकी प्रिडेक्ट मैं फॉर्स टाइम यूज करी हूँ तो इसको मैं यूज करूँगी तो यह काइंड ऑफ हेना टाइप करें मैंने वैनेटी कास के वीडियो में आपको दिखाता देखो मैं डालके दिखाते हूँ काफी तरह निकल गया है तो मुझे नहीं लगता मुझे इतना चाहिए थोड़ा सा मैं कम कर लेती हूँ शैंपू के लिए मैं ये वाव का एपल साइडर विनीगर यूज कर रही हूँ आप अपना फेवरेट शैंपू लीजिए तो एक मग में आप थोड़ा सा पानी ले लीजिए और उसमें मैं दो पंप शैंपू एट कर रही हूँ इसे शैंपू बहुत ही माइल होता है और ऐ आपके बाद थोड़े से अनो हलके से ड्राइ हो जाएंगे उसके बाद आप कोई भी जो है है सीरम लगा सकते हो मैं आजकल ये स्ट्रिक्स का ये सेरम लगाती हूँ किवाला लगाती हूँ और ये बस आपके इनो स्काल्प नहीं यहां से लगाना है मतलब नीचे की लेंट में ऐसे लगाना है इसे आप अपना हेयर कर सकते हो और आप देख सकते हो मेरे बाल जो है वो नाचरली बहुत ही हल्ली दीखते है और बहुत ही शाइन भी देखता है तो मेरे काफी अच्छे लगते हैं और ये बहुत सेंपल है ये सारे लोग कर सकते हैं तो ये था मेरा हेयर का रूटीन जो मैं हमेशे फॉलो करती हूँ और सबर मैं आपको तीन दीन तो आपको शैंपू करना ही चाहिए क्योंकि बाहर जाते हैं दूलमटे लग जाते काफी है और स्काब जो है खराब हो जाते तो इसलिए बहुत जादा जरूरी है तो आई होप आपको मेरा ये चोटा-साँ और सिंपल सा रियलिस्टिक एकड़ा ही तो पसंद आया है पसंद आए तो जरूर इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे और शैर कर दे और बस और कुछ कुछ नहीं चलिए नेक वीडियो में मिलूगी टाटा